Hello everyone, welcome back to this YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग एक ट्रिक सीखने वाले हैं, जिस ट्रिक के माध्यम से याद रखेंगे कि सहायक संधि अपनाने वाले देसी शासक कौन-कौन से थे। ठीक है, सहायक संधि की अगर हम बात करें तो इसको हम लोग सब्सिडरी अलायंस के नाम से भी जानते हैं। तो उसको अपनाने वाले जो देसी शासक थे उसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे और ट्रिक सीखेंगे कि उस ट्रिक के माध्यम से इसको हम हमेशा याद रख सकते हैं और भूल भी नहीं पाएंगे। तो यहाँ पे अगर सबसे पहले देखिए एक चीज़ सवाल बन, सबसे पहले यहाँ पे ट्रिक देख लेते हैं। ट्रिक क्या दिया गया, तो ट्रिक दिया गया है हम तो अब पेशवा सीज करेंगे। ठीक है, हम तो अब पेशवा सीज करेंगे और इसी ट्रिक का हम विश्लेषण करेंगे और इसमें से एक एक जो वर्ड है उसको निकाल के आपको बताएंगे कि कौन कौन सा जो देसी शासक था उसने सहायक संधि, सहायक संधि बोले तो उसको सब्सिडरी अलायंस भी बोला जाता है, उसको अपनाया था। ठीक है, सब्सिडरी अलायंस। तो ट्रिक का चलिए विश्लेषण करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है ह। ह की अगर हम बात करें तो ह से हैदराबाद हो जाएगा, जो कि सत्रह सौ अंठानवे में सहायक संधि को अपनाया था। तो सबसे यहाँ पे हमेशा एग्जाम में एक सवाल बनता ही बनता है कि जो सब्सिडरी अलायंस है उसको अपनाने वाला पहला शासक कौन था। ठीक है, तो इसको आपको याद रखना है कि जो निजाम था, निजाम ऑफ हैदराबाद, निजाम ऑफ हैदराबाद, ठीक है, निजाम ऑफ हैदराबाद सबसे पहले सब्सिडरी अलायंस को एक्सेप्ट किया था। ठीक है, तो निजाम ऑफ हैदराबाद जो था सबसे पहले सब्सिडरी अलायंस को एक्सेप्ट किया था। ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। तो ह से हैदराबाद हो गया। ठीक है, तो हम, हम में ह तो हो गया, म की अगर हम बात करें तो म का क्या हो जाएगा, मैसूर हो जाएगा। म से क्या हो जाएगा, मैसूर हो जाएगा, जो कि सत्रह सौ निन्यानवे में, यानी कि हैदराबाद के एक साल बाद मैसूर ने भी क्या किया था, सहायक संधि को अपना लिया था। उसके बाद आता है तो, हम हो गया, तो से अगर हम बात करें तो तंजौर हो जाएगा। तो त से क्या हो जाएगा, तो से क्या हो जाएगा, तंजौर हो जाएगा। ये भी सत्रह सौ निन्यानवे में ही सब्सिडरी अलायंस को एक्सेप्ट कर लिया था। उसके बाद से आता है अब, उसके बाद से क्या आता है, यहाँ से ह हो गया, ठीक है, म हो गया, तो हो गया, अब है तो उसके बाद है अब। अब मैं करें तो अ से अवध कर लीजिएगा। अ से क्या कर लेना है, अवध कर लेना है। ठीक है, अ से क्या हो जाएगा, अब से अवध हो जाएगा, जो कि अठारह सौ एक में सब्सिडरी अलायंस को एक्सेप्ट किया था। ठीक है, उसके बाद है पेशवा। ठीक है, उसके बाद है पेशवा। ठीक है, अब के बाद पेशवा दिया गया यहाँ पे, तो पेशवा में देखिए पेश अलग हो जाएगा। ठीक है, पेश अलग हो जाएगा और वाह अलग हो जाएगा। तो पेश में पेशवा डायरेक्ट कर लीजिएगा। पेश से क्या कर लेना है, पेशवा, जो कि अठारह सौ एक में सब्सिडरी अलायंस को एक्सेप्ट किया था। उसके बाद से वाह, ठीक है, वाह में बरार याद कर लेना है, वाह से बरार याद कर लेना है, वाह से क्या याद कर लेना है, बरार, जो कि अठारह सौ तीन में सब्सिडरी अलायंस को एक्सेप्ट किया था। उसके बाद से सीज, सीज में सी और जा हो जाएगा। ठीक है, सीज में सी और जा हो जाएगा। तो सी से अगर हम बात करें तो सी से सिंधिया हो जाएगा। सी से क्या हो जाएगा, सिंधिया, जो कि अठारह सौ चार में सब्सिडरी अलायंस को एक्सेप्ट किया था। और उसके बाद से दिया गया है जौ, जौ से दोनों याद रखना है, जयपुर और जोधपुर, दोनों के दोनों अठारह सौ पाँच में सब्सिडरी अलायंस को एक्सेप्ट किए थे। ठीक है, यानी कि सब्सिडरी अलायंस साइन किए थे। जौ से जोधपुर हो जाएगा और यहाँ पे करेंगे जो होगा वो साइलेंट हो जाएगा। ठीक है, तो इसका कोई भूमिका नहीं है, तो इसको आप यहाँ से इसको इसका कोई भूमिका नहीं है, ठीक है। करेंगे को साइलेंट कर देना है, ठीक है। बस ट्रिक से जितना उतना ही बार याद रखना है जितना बार काम है, इसको साइलेंट कर देना है, ठीक है। तो समझ में आ गया, हम तो अब पेशवा सीज करेंगे। ट्रिक यहाँ से क्या बना कि हम तो अब पेशवा सीज करेंगे, ठीक है। हम तो अब पेशवा सीज करेंगे, ठीक है। अब हम तो अब पेशवा सीज करेंगे। ह से क्या हो गया, हैदराबाद, मैसूर, तंजौर, अवध, पेश से पेशवा हो जाएगा, वा से बरार हो जाएगा, सी से क्या हो जाएगा, सिंधिया हो जाएगा, ज से जयपुर और जोधपुर हो जाएगा, और करेंगे क्या हो जाएगा, साइलेंट हो जाएगा, यानी इसको छोड़ देना है। तो यही हमारा ट्रिक था। ट्रिक कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और अपने दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे एक आपको नोट भी दे दे रहा है कि जो सहायक संधि था, ठीक है, जो यानी कि सब्सिडरी अलायंस था, उसकी अगर हम बात करें तो इसका शुरुआत किसके द्वारा किया गया था, तो आपको याद रखना है कि लॉर्ड वेलेजली, जो लॉर्ड वेलेजली थे उन्होंने सत्रह सौ अंठानवे में इसको शुरू किया था, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा बताइएगा जरूर कमेंट सेक्शन में और शेयर भी करिएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching, जय हिंद।